आइए अब जानते हैं एंजाइमी उत्प्रेरण को। एंजाइम जटिल नाइट्रोजन युक्त कार्बनिक यौगिक होते हैं, जो कि जैविक प्राणियों यानी कि जंतुओं एवं पादपों में पाए जाते हैं। वास्तव में ये प्रोटीन अणु हैं जो कि जल में मिलकर कोलाइड बनाते हैं और इसी रूप में ये उत्प्रेरण का कार्य करते हैं। और चूँकि ये जी, जीवित जीवों में पाए जाते हैं, अतः जीवों यानी कि जंतुओं एवं पादपों में होने वाली जो जैविक प्रक्रियाएँ हैं उन्हें संचालित करने के लिए होने वाली भिन्न-भिन्न रासायनिक अभिक्रियाओं को उत्प्रेरित करने का कार्य करते हैं और इसीलिए इन्हें जैव उत्प्रेरक या बायोकेमिकल कैटलिस्ट कहा जाता है। कई ऐसे जैव उत्प्रेरक हैं जिन्हें कोशिकाओं से शुद्ध रूप में, क्रिस्टलीय रूप में प्राप्त भी किया गया है। साथ ही सर्वप्रथम 1969 में पहला ऐसा एंजाइम था, जैव उत्प्रेरक था, जिसे प्रयोगशाला में बनाया गया और इन इन्हें बनाने का जो श्रेय है वो जाता है रॉल्फ एफ हर्शमैन तथा उनकी टीम को। और ये जो एंजाइम तैयार किया गया था वो था राइबोन्यूक्लिएज। तो आइए हम जानते हैं अब एंजाइमों के द्वारा होने वाली कुछ रासायनिक प्रक्रियाओं को, ये कौन-कौन सी हमारे जैविक शरीर में होने वाली रासायनिक प्रक्रियाओं को उत्प्रेरित करते हैं। सबसे पहले उदाहरण हम देखते हैं इक्षु शर्करा का प्रतिलोमन। जैसा कि आप जानते हैं, हम जो भोज्य पदार्थ लेते हैं उसमें शर्करा की मात्रा भी काफ़ी होती है, लेकिन यह उस रूप में हमारी कोशिकाओं में अवशोषित नहीं हो सकती है। इति, इसीलिए इसका सरल अणु यानी कि ग्लूकोज में विघटन आवश्यक होता है और इसके लिए जो उत्प्रेरक जिम्मेदार होता है वह होता है इन्वर्टेज। इन्वर्टेज नामक जो एंजाइम है वह सुक्रोज को सरल अणुओं यानी कि ग्लूकोज और फ्रक्टोज में जल अपघटित कर देता है, जिससे हमारी कोशिकाओं के द्वारा इसका अवशोषण सरल हो जाता है। इसी तरह से इसके आगे हम देखें तो ग्लूकोज के अणुओं का भी अपघटन होता है एथिल अल्कोहल में और यह कार्य किया जाता है यहाँ पर विभिन्न जीवों के शरीर में ये इस प्रकार का जो अपघटन होता है जिसके फलस्वरूप एथिल अल्कोहल का निर्माण होता है। तो ग्लूकोज का एथिल अल्कोहल में जो निर्माण होता है उसमें जो उत्प्रेरक काम आता है वह है जाइमेज। तो जाइमेज नामक जो एंजाइम है वह ग्लूकोज को एथिल अल्कोहल में परिवर्तित कर देता है।
इसी तरह से हम देखें कि स्टार्च है ना, जो हमारा भोजन होता है उसका बहुत अधिक पार्ट स्टार्च ही होता है, है ना। हम चावल खाते हैं, रोटी खाते हैं जिसमें स्टार्च की मात्रा होती है और उसका भी चूंकि स्टार्च एक पॉलीमर है, है ना, बहुत सारे वृहद अणु होते हैं और इनका सरल अणुओं में टूटना यानी कि इनका पचना आवश्यक होता है। और स्टार्च को सर्वप्रथम डाइसैकेराइड हम कहेंगे माल्टोज में परिवर्तित किया जाता है और इसके लिए जो एंजाइम उपयोग में आता है वो है डायस्टेज, यानी कि डायस्टेज एंजाइम स्टार्च को माल्टोज में परिवर्तित कर देता है। इसी तरह से माल्टोज जो कि एक डाइसैकेराइड है, है ना, तो माल्टोज जिसका सूत्र आप देख रहे हैं C twelve S twenty two O eleven, है ना, ये भी शर्करा की तरह ही एक डाइसैकेराइड होता है, लेकिन इसके जो मोनोसेकेराइड हैं वो दोनों ग्लूकोज ही होते हैं। तो माल्टोज का ग्लूकोज में परिवर्तन माल्टेज नामक एंजाइम के द्वारा किया जाता है। इसी तरह से हम देखें यूरिया, जो हम भोज्य पदार्थ नाइट्रोजन युक्त जो पदार्थ लेते हैं, जो हम प्रोटीन या दालें खाते हैं, उसमें जो अपघटित होने के बाद ये यूरिया का निर्माण हमारे शरीर में होता है और उसका हमारे शरीर से बाहर निकलना अति आवश्यक है, नहीं तो ये हमारे शरीर को विषाक्त कर देता है। अतः यहाँ पर यूरिया को सरल अणु यानी कि अमोनिया और कार्बन डाइऑक्साइड में अपघटित कर देता है जो एंजाइम, वो है यूरिएज, यानी कि यूरिएज एंजाइम यूरिया को अमोनिया और कार्बन डाइऑक्साइड में अपघटित करता है, जिस उत्सर्जन तंत्र के द्वारा बाहर कर दिया जाता है। इसी तरह से हम देखें कि प्रोटीन के पाचन के लिए हमारे शरीर में, हमने पहले भी बताया था कि हमारे शरीर में आमाशय के द्वारा पेप्सिन नामक एंजाइम स्रावित किया जाता है, जो कि प्रोटीन को पेप्टाइडों में अपघटित कर देते हैं। इसी तरह से जो अग्नाशय के द्वारा एक एंजाइम स्रावित किया जाता है ट्रिप्सिन यहाँ पर, और ये जो है जब आंत में हमारी आंतों में पहुँचता है तो वहाँ पर ये प्रोटीन को जल अपघटित करके एमिनो एसिड में परिवर्तित कर देता है। तो इस तरह से हम देखें कि हमारे शरीर में होने वाली बहुत सारी जितनी भी रासायनिक अपघटन की क्रियाएं हैं वो एंजाइमों के द्वारा ही उत्प्रेरित की जाती हैं। इसके अलावा हम देखें जो हमारे सामान्य रोज घर में हम देखते हैं दूध का दही में बनना, तो दूध का जब आप दूध रखते हैं तो अकेला दूध कभी भी आपको दही में परिवर्तित नहीं होगा, है ना। इसके लिए हमको क्या करना होता है, दूध में थोड़ा सा दही मिलाते हैं हम।
और जैसे ही इसमें हम चार से छः घंटे के लिए इसको छोड़ते हैं तो उस दही में उपस्थित जो एंजाइम है वो लैक्टेज, वो दूध को दही में परिवर्तित कर देता है। तो यहाँ पर हम देखें इसी तरह से हमारे दैनिक जीवन से जुड़ी हुई या पौधों में होने वाली बहुत सी क्रियाएं हैं जो कि एंजाइमों के द्वारा उत्प्रेरित होती हैं। आइए इसी तरह से कुछ एंजाइमों के स्रोत तथा उनके द्वारा होने वाली एंजाइमी अभिक्रियाओं को जानें।
आइए अब हम कुछ एंजाइमों, उनके स्रोत तथा उनके द्वारा होने वाली एंजाइमी अभिक्रियाओं के विषय में जानते हैं। सबसे पहले इन्वर्टेज, यह हमें ईस्ट से प्राप्त होता है। साथ ही यह सुक्रोज को ग्लूकोज तथा फ्रक्टोज में परिवर्तित कर देता है। इसी तरह से दूसरा एंजाइम है जाइमेज, यह भी ईस्ट से ही प्राप्त होता है और यह ग्लूकोज को एथिल अल्कोहल तथा कार्बन डाइऑक्साइड में परिवर्तित करता है। डायस्टेज, यह हमें माल्ट से प्राप्त होता है। साथ ही यह स्टार्च को माल्टोज शर्करा में परिवर्तित करता है। माल्टेज, यह भी हमें ईस्ट से प्राप्त होता है तथा माल्टोज को ग्लूकोज में परिवर्तित कर देता है। इसी तरह से अन्य एंजाइम है यूरिएज, यह हमें सोयाबीन से प्राप्त होता है। साथ ही यह अपने नाम के अनुसार यूरिया को अमोनिया तथा कार्बन डाइऑक्साइड में परिवर्तित कर देता है। एक और एंजाइम है पेप्सिन, यह हमें हमारे आमाशय में पाया जाता है और यह प्रोटीन को एमिनो अम्ल में परिवर्तित कर हमारी पाचन प्रक्रिया में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है।
अभी हमने भिन्न-भिन्न प्रकार की अभिक्रियाओं को जाना, जिसमें विभिन्न प्रकार के एंजाइमों के द्वारा जिन्हें उत्प्रेरित किया जाता है। विभिन्न जो एंजाइम हैं उनकी जो क्रिया कार्यप्रणाली है वो काफ़ी स्पेसिफिक होती है। इनकी दक्षता तथा उच्च कोटि की विशिष्टता इनके कार्य में पाई जाती है। तो आइए देखते हैं कि जो एंजाइमी उत्प्रेरक हैं उनमें कौन-कौन से इनके विशेष अभिलक्षण होते हैं। सबसे पहले एंजाइमों की जो अभिक्रिया है वह होती है, उसमें सर्वोत्तम दक्षता हमें दिखाई देती है।
दक्षता से तात्पर्य यह है कि कोई भी एंजाइम बहुत ही सूक्ष्म मात्रा में अपने कार्य करने में दक्ष होता है, यानी कि किसी एंजाइम का एक अणु किसी अभिकारक के 10 लाख अणुओं को उत्प्रेरित कर सकता है। तो इस तरह से हम देखें कि एंजाइम की कम से कम सूक्ष्म मात्रा ही अपने कार्य को उत्प्रेरित करने में काफ़ी सक्षम होती है। दूसरी प्रकार की जो इनके अभिलक्षण हैं वो है इनकी उच्च विशिष्ट प्रकृति, यानी कि एक प्रकार का एंजाइम केवल एक खास रासायनिक या जैविक अभिक्रिया को ही उत्प्रेरित कर सकता है, यह दूसरे प्रकार की अभिक्रिया को उत्प्रेरित नहीं करेगा। उदाहरण के तौर पर हम लें जैसे यूरिएज नामक एंजाइम, जिसको हमने जाना कि यह यूरिया को अमोनिया तथा कार्बन डाइऑक्साइड में अपघटित कर देता है। अब यूरिया जो कि एक प्रकार का एमाइड है, यदि हम चाहें कि यही यूरिएज एंजाइम किसी दूसरे एमाइड को उत्प्रेरित करके या अपघटित करके ये उत्पाद में परिवर्तित कर दे तो ये संभव नहीं है। यह केवल यूरि-, यूरिया को ही अमोनिया तथा कार्बन डाइऑक्साइड में अपघटित करता है। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि जो एंजाइमों की कार्य अभिलक्षण है उसमें इनकी जो विशिष्ट प्रकृति इन पाई जाती है। तीसरा प्रकार देखें हम कि इनके जो कार्य है वह एक इष्टतम ताप पर, यानी कि पर स्पेसिफिक ताप पर बहुत अधिक सक्रियता से ये अपना कार्य कर पाते हैं। प्रायः देखा गया है कि जो एंजाइमों की के लिए जो उच्च ताप या इष्टतम ताप होता है वह होता है 298 से लेकर 310 केल्विन तक, और जो कि हम जानते हैं हमारे शरीर का ताप भी 310 केल्विन यानी कि 37 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। तो इसीलिए जैविक क्रियाओं या एंजाइमिक उत्प्रेरण के लिए ये सबसे अधिक इष्टतम ताप होता है, और यही कारण है कि हमारे शरीर के अंदर ताप जो प्रक्रियाएं हैं वो सरलता से हो पाती हैं। इसके बाद हम देखें कि इनकी जो प्रक्रिया है वो इष्टतम पीएच पर भी के द्वारा भी प्रभावित होती है। प्रायः जो एंजाइमी प्रक्रिया है या इनके एंजाइम की जो उत्प्रेरण प्रक्रिया है वह 5 से 7 पीएच पर सबसे अच्छी तरह से हो पाती है, और ख़ासकर थोड़े से बेसिक यानी कि 7.4 पीएच जो कि हमारे रक्त का भी पीएच होता है उस पर ये काफ़ी अच्छी तरह से अपना उत्प्रेरण कार्य कर पाते हैं।
इसके बाद हम देखें कि कुछ जैसे कि हमने देखा था कि सामान्य उत्प्रेरक होते हैं, वो भी उत्प्रेरक वर्धक तथा के द्वारा इनकी क्रिया प्रभावित होती है, साथ ही उत्प्रेरक मंदकों के द्वारा भी इनकी क्रिया प्रभावित होती है। ठीक उसी प्रकार जो एंजाइम्स होते हैं उनकी क्रिया भी सक्रियक एवं सह एंजाइम को एंजाइम्स के द्वारा प्रभावित होती है। यदि एंजाइम के साथ साथ यदि वहाँ पर कोई को एंजाइम जो कि खासकर विटामिन्स होते हैं, जो अप्रोटीनिक अणु होते हैं, यदि वो विटामिन्स उपस्थित हों तो इनकी क्रिया ज़्यादा अच्छी सक्रियता से हो पाती है। साथ ही साथ यदि यहाँ पर कोई सक्रियक हो, सक्रियक उन्हें कहा जाता है जैसे कोई धात्विक आयन, खासकर यहाँ पर देखिए जैसे sodium plus ion, manganese two plus ion, cobalt two plus ion, copper two plus ion, यदि ये धातु आयन वहाँ पर उपस्थित होते हैं जो कि सक्रियक की तरह कार्य करते हैं, यदि ये धातु आयन उपस्थित होते हैं तो एंजाइमों की सक्रियता बढ़ जाती है। खासकर देखें कि यहाँ पर एमाइलेज नामक जो एंजाइम है वो सोडियम क्लोराइड की उपस्थिति में, जिससे कि सोडियम आयन प्राप्त होते हैं, उसकी उपस्थिति में इनकी जो एंजाइमी प्रक्रिया है वह काफ़ी सक्रिय हो जाती है। इसी प्रकार देखें हम जो संदमक होते हैं या विष होते हैं, उनकी उपस्थिति में इनकी अभिक्रियाशीलता में कमी भी आ जाती है। बहुत सारे ऐसे संदमक होते हैं या विषकारक होते हैं जो कि एंजाइमों की प्रक्रिया को कम कर देते हैं। इसका कारण ये होता है कि जो एंजाइमों की संरचना में जो इनके एक्टिव सेंटर होते हैं वहाँ पर ये संदमक जाकर वहाँ पर अधिशोषित हो जाते हैं और जो क्रियाकारी अणु है उनके लिए स्थान की कमी हो जाती है और इस तरह से इनकी जो एंजाइमों की सक्रियता होती है वह कम हो जाती है। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि जो एंजाइम है अपने कार्य में काफ़ी विशिष्ट भी होते हैं, काफ़ी दक्ष भी होते हैं तथा कुछ परिस्थितियां होती हैं जैसे कि पीएच, विशेष तापमान या सक्रिय कारकों या कोएंजाइमों की उपस्थिति, ये सब इनकी क्रिया को बढ़ाती है। वहीं हम देखें कि जो संदमक हैं या विषकारक हैं वो इनकी अभिक्रियाशीलता को कम भी कर देते हैं। आइए अब हम जानते हैं एंजाइम उत्प्रेरकों द्वारा होने वाली जो उत्प्रेरकी परिघटना है उसकी क्रियाविधि किस प्रकार से होती है। जैसा कि हमने बताया कि जो एंजाइम होते हैं वो कोलाइडल अवस्था में उत्प्रेरण का कार्य करते हैं और इनके जो कोलाइड अवस्था में जो इनकी सतह होती है, सरफेस होती है, उसमें विशेष प्रकार के खांचे या कैविटीज़ पाए जाते हैं या जिसे हम कोटर कहते हैं। वास्तव में ये जो इनके कोटर या खांचे होते हैं ये किस विशेष अभिलाक्षणिक आकृति के होते हैं, जिसमें कि कुछ सक्रिय समूह पाए जाते हैं, जैसे कि एमिनो समूह, कार्बोक्सिलिक समूह, थायो अल्कोहल समूह, हाइड्रोक्सिल समूह इत्यादि। ये वास्तव में इन एंजाइमों के सक्रिय केंद्र हैं और जो अभिकारक अणु हैं जो इसके साथ आकर जिन्हें ये जिनके जिनको ये उत्प्रेरित करते हैं वो इन्हीं सक्रिय केंद्रों पर आकर जुड़ते हैं। अब जो यहाँ पर उपस्थित इनके जो सक्रिय केंद्र हैं, जैसे कि आप चित्र में देख रहे हैं, इसमें जो अभिकारक अणु होंगे वही अभिकारक अणु यहाँ पर आकर इनके सक्रिय केंद्रों पे जुड़ पाएंगे जिनकी अनुपूरक आकृति होगी। अनुपूरक आकृति को बिल्कुल आप आ, समझ सकते हैं, जैसे कि एक विशेष जो ताला है जिसमें विशेष प्रकार के खांचे होते हैं, उसमें एक विशेष प्रकार के खांचों वाली चाबी या की ही उसके अंदर प्रवेश कर पाती है। ठीक उसी प्रकार यहाँ पर जो इनके सक्रिय केंद्र होते हैं उनमें एक विशेष प्रकार के जो अभिकारक अणु हैं वह ही इनके खांचों में यहाँ पर बैठ पाते हैं और इस तरह से सक्रिय समूह की उपस्थिति की वजह से फिर उनके बीच एक विशेष प्रकार का सक्रिय संकुल कॉम्प्लेक्स का निर्माण हो जाता है। तो इस तरह से हम देख रहे हैं जो एंजाइम है उसके इसके साथ जो अभिकारक अणु है वो उसमें फिट बैठ जाता है और उसके फलस्वरूप एक जो सक्रिय कॉम्प्लेक्स का निर्माण होता है जिसे हम एंजाइम क्रियाधर कॉम्प्लेक्स है ना, या एंजाइम क्रियाधर संकुल कहते हैं। तो ये एक माध्यमिक उत्पाद बनता है, उसके तुरंत बाद यहाँ पर ये उत्पाद में परिवर्तित हो जाते हैं जिसमें एंजाइम अलग हो जाते हैं तथा प्रोडक्ट हमें प्राप्त हो जाते हैं। तो इस तरह से यहाँ पर हम देख रहे हैं कि पूरी जो एंजाइमिक उत्प्रेरक अभिक्रिया है उसकी क्रियाविधि को हम दो पदों में बांट सकते हैं। पहले पद में सकृत संकुल का निर्माण होता है, है ना, सकृत संकुल यानी कि यहाँ पर एंजाइम तथा जो क्रियाधारक सबस्ट्रेट है उन दोनों के बीच सकृत संकुल बनता है। और दूसरे पद में यहाँ पर हम देखें जो सकृत संकुल है उसका विघटन होता है और उसके बाद हमें उत्पाद प्राप्त होते हैं। और इस तरह से हम देखते हैं कि जो एंजाइमी उत्प्रेरक की प्रक्रिया है वह पूरी होती है और प्रक्रिया के अंत में एंजाइम बिना उपयोग में आए हमें उसी रूप में प्राप्त हो जाते हैं। तो इस तरह से एंजाइमिक उत्प्रेरण की क्रियाविधि को हम समझ सकते हैं। यहाँ पर हम देखते हैं कि बहुत सारी ऐसी उत्प्रेरक अभिक्रियाएं हैं जो कि हमारे दैनिक जीवन के लिए भी उपयोगी हैं और औद्योगिक महत्व की भी हैं, जो कि एंजाइमों के द्वारा या फिर जो उत्प्रेरकों के द्वारा उत्प्रेरित होती हैं। ऐसी ही कुछ औद्योगिक महत्व के प्रक्रमों को जानते हैं जहां पर जो कि उत्प्रेरकों के द्वारा उत्प्रेरित की जाती हैं। तो ये है कुछ औद्योगिक रूप से महत्वपूर्ण उत्प्रेरकी प्रक्रम।
आइए अब हम कुछ ऐसे औद्योगिक उत्प्रेरकी प्रक्रमों को जानते हैं। प्रक्रम ए, अमोनिया उत्पादन के लिए हाबर प्रक्रम, जिसमें कि नाइट्रोजन तथा हाइड्रोजन गैस के द्वारा अमोनिया गैस का निर्माण होता है। इसमें उत्प्रेरक के तौर पर सूक्ष्म विभाजित लोहा, मॉलिब्डेनम वर्धक के रूप में प्रयुक्त किए जाते हैं। साथ ही इस उत्प्रेरक अभिक्रिया के लिए जो अवस्थाएं हैं वह है 200 बार दाब तथा 723 से 773 केल्विन तापमान। इसी तरह से एक अन्य प्रक्रम है नाइट्रिक अम्ल के उत्पादन के लिए ओस्टवाल्ड प्रक्रम, जिसमें कि अमोनिया तथा ऑक्सीजन मिलकर पहले नाइट्रिक ऑक्साइड का निर्माण करते हैं, फिर नाइट्रिक ऑक्साइड के ऑक्सीकरण के द्वारा नाइट्रोजन डाइऑक्साइड प्राप्त होती है। इस नाइट्रोजन डाइऑक्साइड को जल के द्वारा अवशोषित करके नाइट्रिक अम्ल का निर्माण होता है। इसमें जो उत्प्रेरक उपयोग में लाया जाता है वह है प्लेटिनीकृत एस्बेस्टॉस तथा अवस्था के तौर पर तापमान 573 केल्विन रखा जाता है। इसी तरह से सल्फ्यूरिक अम्ल के उत्पादन की संस्पर्श प्रक्रम या कॉन्टैक्ट प्रोसेस, जिसमें कि सबसे पहले सल्फर के दहन के द्वारा सल्फर डाइऑक्साइड गैस प्राप्त होती है, जिसका ऑक्सीजन के द्वारा और ऑक्सीकरण करने पर सल्फर ट्राइऑक्साइड गैस प्राप्त होती है। यह सल्फर ट्राइऑक्साइड गैस को सल्फ्यूरिक एसिड के द्वारा अवशोषित करके ओलियम का निर्माण किया जाता है, जिसका सूत्र H2S2O7 होता है। यह ओलियम जल में घुलकर सल्फ्यूरिक एसिड देता है।
इसके लिए उत्प्रेरक जो प्रयुक्त किया जाता है वह है प्लेटिनीकृत एस्बेस्टॉस या वेनेडियम पेंटॉक्साइड तथा तापमान 673 केल्विन से 773 केल्विन के मध्य रखा जाता है।